नगर निगम प्रशासन द्वारा छठ महापर्व के खरना के दिन बैकुंठधाम तालाब की सफाई कर चूने का छिड़काव कर सफाई के नाम पर खाना पूर्ति की गई है। न तालाब का पानी बदला गया और न ही पूरी तरह से सफाई कार्य को यहां पर अंजाम दिया गया।
नगर निगम प्रशासन द्वारा छठ पर्व के मद्देनजर पूर्व से तालाबों की साफ सफाई कार्य को नजरअंदाज कर दिया गया था। अब चुनाव हो जाने के बाद तालाबों में सफाई के नाम पर केवल खाना पूर्ति की जा रही है। इसी के तहत बैकुंठ धाम तालाब में शनिवार की सुबह नगर निगम के सफाई कर्मचारियों द्वारा तालाब के चारों ओर फैले कचरे और गंदगी को बाहर किया गया। इस कार्य में नगर निगम प्रशासन द्वारा सफाई गैंग को पूरी तरह से उतार दिया गया था। तालाब के किनारों की साफ सफाई करने के उपरांत यहां चूने का छिड़काव किया गया। छठ पर्व के मद्देनजर तालाब परिसर में लोगों द्वारा बेदियां तैयार की गई हैं। यहां मौजूद लोगों की मांग के अनुरूप निगम के सफाई कर्मचारियों द्वारा उनकी बातों को अनदेखा कर दिया गया और अपने ही तरीके से सफाई कार्य को अंजाम दिया गया। बैकुंठ धाम तालाब का पानी पूरी तरह से प्रदूषित हो चुका है। व्रतधारी महिलाएं इन तालाबों में उतरकर छठ मैया की पूजा आराधना करती हैं। इसके मद्देनजर नगर निगम प्रशासन को तालाब का पानी बदले जाने की जरूरत थी, जिसे पूरा नहीं किया जा सका। बैकुंठ धाम के इस तालाब में हजारों लोग छठी मैया की पूजा आराधना करने आते हैं। इसके सौंदर्यीकरण की मांग भी लंबे वक्त से की जा रही है, जो आज तक पूरी नहीं हो सकी है। सौंदर्यीकरण के नाम पर लोगों को केवल आश्वासन ही मिलता आया है। नगर निगम प्रशासन तालाबों के रख रखाव और सौंदर्यीकरण को लेकर योजनाएं तो लगातार बनाते आया है, जो केवल फाइलों में ही सिमट कर रह गई है। ग्रैंड एशियन news के लिए संजय दुबे।